करोना बैक्सिन को लेकर कांगर्स प्रदेश में बरहम पलाना चाहते है। राजीव सहजल ने कांगर्स पर पलटवार करते हैं कहा कि विपक्षी दल वैक्सिन को लेकर भ्रम फलाने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन बास्तविक्ता कुछ और है उन्होंने कहा कि वैक्सिन लगाने में पूरे देश में हिमाचल को सर्फशेट आंका गया है देश में सबसे कम डोजिज हिमाचल में व्यर्थ हो रही हैं इसलिए हिमाचल वैक्सिन लगाने में नंबर वन है उन्होंने कांगर्स को सला दिये कि वैकेवल विरोध के लिए विरोध ना करें बलकि संकड की इसकाल में भाजवा का सहयोग करें समय एसा है हिमाचल प्रदेश में पता नहीं क्यों वैक्सिनेशन को लेकर के हमारे विरोध ही लोग रहे हैं और मैं आपको यह बताना चाता हूँ वैक्सिनेशन जिस प्रकार से हो रही है पूरे देश के अंदर और हिमाचल प्रदेश को सरुसरेष राज्य वहांका गया है, हम नंबर वन हैं, वेक्सिनेशन के मामले में, चाहे हमारा डोसे जो वेस्टेज है, वह सबसे कम है, माइनस में हमारा वेस्टेज है हिमाचल प्रदेश का, लेकिन कुछ लोगों को चर्चा का पता नहीं, क्यों यह विशे है यहाँ पर यह मेरी समझ में नहीं आ रहा है vaccination के मामले भी हम number one percentage of population जिस प्रकार से जो हमने जो है जिसको अभी तक जो है वो कर दिया है तकरिवन 40% को जो है हम touch करने वाले है base stage zero है और हमारे पास जिस प्रकार से अपनी duty दे रहे है और जो vaccination के लिए जो duty दे रहे है बहुत बहतरी से अपनी duty जो है वो निभा रहे है और मुझे लगता है कि आज अगर कोरोना की दृष्टी से भी देखे हम तो जिस धंक सही हिमाचल ने कोरोना से लडने में जो है जिस प्रकार से जो रुख अक्तियार किया हिमाचल प्रदेश से जो strategy हमने अपनाई है वो पूरे देश भर में एक सरफस्रेश्ट strategy जो है वो मानी जाती है चाहे वो हमारा ACF campaign रहा हो जिसके पूरे देश भर में